एपिसोड नमबर दो सो अठातर टो सेवन एट राम चरित माल सली लिगावा तुल सीप्रित ये कथा सुनावा आज से आरंभ होता है श्री राम चरित मानस के पांचमे सोपान सुन्दर कांड का संगीत बद्ध पाठ मंगला चरण के श्लोक में गोस्वामी तुलसीदास ने श्री राम की निर्भरा अर्थात पून भक्ति की याचना करते हुए जगदीश्वर के राम रूप की वंदना की है। माया से मनुष्य रूप धारन करने वाले रखुकुल मनी, शान्त चित, शाश्वत शान्ति देने वाले सर्व व्यापी और सभी प्रकार के प्रमानों से परे हैं। इस वंदना के पश्यात भक्त कवी ने आतुलित बलवाले पवनिसुत हनुमान को प्रणाम निवेदित किया है, जिने सुमेरु परवत के समान कान्ति प्राप्थ है, किन्तु जो दैत्यों का विनाश करने के लिए अगनी रूप धारन कर लेते हैं। सागर तट पर रीच राज जामबवान के प्रेरणा भरे वचन सुनकर पवन पुत्र हनुमान को अपनी क्षमता और सामर्थे का ज्ञान प्राप्थ हुआ। शांतम् शाज्वतम् प्रमेयमनधम् निर्वान् शांति प्रादम् ब्रम्धाशंभु हलेंद्र सेव्यमनीशं। वेतांत वेत्यम् विभुम् रामाख्यामं जगदीश्वरं। रामाख्यामं जगदीश्वरं। करुआ करम् रभुवरं। भुपाल चुड़ामं मलिं। करुपाल रभुम् याँ रामाश्याम् रामाश्याम रामाश्याम नाम्यास्पिहार रगुपरे घिर्दैस्मदे सत्यम्वरामिचद मावान खिरांत्राम् भक्तिं प्रयक्षं रगुपुन्दावाद आए निर्दाम् में कामानि दो शरहितम् पुरुमान संक्च पुरुमान संक्च दिशान ज्यानि नाम ग्रकर्यम् पुरुमान संक्च पुरुमान संक्च शरुमान संक्च रुपद्य प्रयक्तम् वात जातं वाद जातम नमामी वाद जातम नमामी जामवन्त के बच्छन सुहाई सुनि अनमंत दयरति भाई तब लगि मोही परिखे हू तुम्ह भाई सही दुख कंद मूल फल खाई जब लगिया वो सीत ही देखी होई ही काजु मोही अरख भिसेखी यह कहिना इस बनी कहुमा था चले हो भर रखी यह खरी रखुना था सिंधु तीर एक भूधर सुन्दर कौत क कूदी चड़े उता ऊपर बार बार रखु बीर संपारी तरके उपवन तनाय बल आरी जेही गिरी चरन देई हनु मन्ता चलेउ सुगा पाताल तुरन्ता जिमी अमोग रखु पती करबाना एही हाती चलेउ भन माना जलनी भी रखु पती दूत विचारी तै मैनात हो ही शमहारी तै मैनात हो फे जाए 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 भास जाए तै मैनात हो पती जाए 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 बार रखु गजह